सुनहरी पक्षी एक बार एक जंगल में एक विशाल पेड़ पर एक सोने की चिडिया रहती थी जब भी वह मलत्याग करता था, बूंदे सोने में बदल जाती थी एक बार एक शिकारी जंगल से गुजर रहा था दिन भर भटकने के बाद भी उन्हें कोई सफलता नहीं मिली तो वह बहुत ठक गया था इसलिए वह एक पेड़ की चाया की नीचे बैठ गया और अपनी आँखें बंद कर ली ये वही पेड़ था जहां सोने की चिडिया रहती थी थोड़ी देर बाद गोल्डन बर्ड ने अपनी बूंदों को छोड़ा और वह सोने में बदल गए आवाज के कारण शिकारी उठा और देखा कि उसके सामने सोने का एक टुकड़ा पड़ा है उसे आश्चर्य हुआ अचानक पक्षी फिर से निकल गया और इस बार शिकारी ने बूंदों को सोने में परिवर्टित होते देखा वह हैरान था वाह यह एक अद्भुत पक्षी है मुझे इसे पकड़ना चाहिए और शिकारी ने सावधानी से अपना जाल शुरू किया और अंजान होने पर पक्षी को पकड़ दिया शिकारी पक्षी को वापस अपने घर ले आया और उसे एक पिंजरे में बंद कर दिया लेकिन एक विचार उन्हें हर समय परेशान कर रहा था अगर कोई देखता है कि मेरे पास एक पक्षी है जो सोना उत्सरजित करता है तो मैं मुश्किल में पढ़ जाओंगा अगर कोई राजा को बताता है तो मुझे दंडित किया जा सकता है ये बेहतर है अगर मैं उसे खुद राजा के पास ले जाओं और वह मुझे इनाम दे यह सोच कर वह पक्षी को राजा के पास ले गया उसने राजा को सोने की चिडिया निकालने की कहानी सुनाई और राजा चकित रह गया उन्होंने खुशी-खुशी कहा जाओ, मंत्री को बुलाओ इस शिकारी को इस पक्षी के लिए उचित इनाम दिया जाना चाहिए मंत्री थोड़ी देर बाद आते हैं लेकिन पक्षी को देख कर वे अपने दिमाग का उपयोग करते हैं और कहते हैं, महाराज, यह कैसे संभव है कि एक चिडिया सोना निकाल सकती है लगता है कि यह शिकारी इनाम पाने के लिए आपको मूर्ख बनाना चाहता है राजा को मंत्री की बात समझाई और कहा मैं इस मूर्ख को अभी सजा दूँगा, इस पक्षी को छोड़ दो इसे जाने दो और इस शिकारी को बंद कर दो पक्षी मुक्त हो गया और वह उड़ गया उड़ते समय वह दर्वाजे के पास निकल गया और यह सुने में परिवर्थिध हो गया राजा और मंत्री आश्चर्य चकित थे क्या? यह पक्षी वास्तव में सोना उचसर्जित करता है लेकिन तब तक पक्षी उड़ गया राजा ने अपने मंत्री को पक्षी की पीछे दे जा लेकिन यह उड़ गया उड़ते समय पक्षी ने सुचा, मैं मुश्किल से बच करना, मुझे गलती नहीं करनी चाहिये थी अंजान होना और शिकारी के सामने मलत्याब करना, यही कारण था कि मुझे कैद करके पिंजरे में बंद कर दिया दिया, दूर दूर उसने एक नए पेड़ पर एक नया घर ब हमने सीखा कि हमें हमेशा सावधान रहना चाहिए, समझ गया?